सुशांजिक रागपूद मामले में मुंबई आय आई पेस अधिकारी विने तिवारी जो है उनको कौरिंटीन कर लिया गया है और बिहार के जो डीजीपी है गुपतेश्वर पांडे उनका ये मानना है कि उनके अफसर के साथ जबदस्ती की गई है जी हां गुपतेश्वर पांडे ने एक ट्वीट किया है जिसमें वो कहते हैं आई पिस ओफिसर बिने तिवारी वीश मुंबई तुडे फ्रॉम पत्ना अन ओफिशल डूटी तु लीड पोलिस टीम देर बट ही हास बिने वीजीपीट अफिशल अफिशल अट 11 पीम तुडे ये वास नोट प्रॉ जब अदस्ती क्वारिंटीन कर दिया गया SSR केस में जाच करने वाली टीम का नितरत्व करने गए थे अब यहां से कहीं नहीं निकल सकते और उन्होंने इस तस्वीर को शेर किया है कि उनको क्वारिंटीन किया गया है साथ ही एक वीडियो शेर किया है तो अब कहीं न कहीं इस बात पर सवाल उठ रहे हैं कि essential service के लिए दूसरे state में गए इस तरह के IPS अधिकारी को quarantine करके क्या सरकार बहुत बड़ा game खेल रही है या उनके साथ इस तरह का सलुक क्यों किया गया जिस तरह से गुपतेश्वर पांडे ने कहा कि उनके साथ जबदस्ती हुई है उन्हें for possibly जी हाँ forcibly quarantine किया गया है और बहाँ जो महराज सरकार है उनकी इस कदम की काफी टीका हो रही और कहा जा रहा है कि इस तरह से उनको quarantine क्यों किया गया है तो यह बहुत बड़ी ख़बर आई रात को हमने आपको सबसे पहले बताए कि किस तरह से उनको quarantine किया गया उन्होंने क इंटर्व्यू भी दिया जिसमें उन्होंने कहा कि BMC authorities आई थी मुझे quarantine किया गया है और मैं जो है apply करूंगा लेकिन जब तक मुझे exemption नहीं मिलती है तब तक मैं move कहीं नहीं करूंगा तो यह बहुत बड़ा जो है कदम उठाया है महारार सरकार ने BMC officials ने और उनको 14 दिन के किया है जिसकी बिहार पुलिस टीजीपी ने टीका की है